नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो नोटबंदी हुई थी भारत में आठ नवंबर 8 नवंबर 2016 को, उस नोटबंदी के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। छः साल बाद जो है ये फैसला आया है। अब इस फैसले में क्या कहा गया कि जो नोटबंदी थी वो सही थी या गलत थी, इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। बहुत लोगों ने याचिकाएँ जो थी वो दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में कि सरकार ने मनमाने ढंग से ये फैसला ले लिया है, ये जल्दबाजी में लिया गया फैसला है। तो अब यहाँ पर पाँच जजेस की एक बेंच, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो बिठाई गई ये जांचने के लिए कि जो नोटबंदी हुई थी भारत में, भारत सरकार के द्वारा करवाई गई थी आठ नवंबर 2016 को, वो सही थी या गलत थी, और क्या ये पहली नोटबंदी थी, क्या इससे पहले भारत में कभी नोटबंदी नहीं हुई, और ये नोटबंदी का उद्देश्य क्या था, जो उद्देश्य था वो प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ, इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से कवर करेंगे हम इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आपको बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सर्वोच्च न्यायालयों की एक पांच जस्टिस, पांच जजों की एक संवैधानिक संविधान पीठ, जिसे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कहा जाता है, पांच जजेस थे, उनमें से चार जजेस ने कहा है कि ये जो फैसला है वो सही है, मतलब कि जो Demonetisation किया गया था वो सही किया गया था, वो सही था, उसका उद्देश्य था वो सही था। अब यहाँ पर आपको समझना होगा कि उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव की जो बात की गई है कि जो सरकार था, उन सरकार थी, उन्होंने जो फैसला लिया था आठ नवंबर 2016 को, वो फैसला उन्होंने कोई जल्दबाजी में नहीं लिया, और साथ ही साथ ये जो फैसला था इसके पीछे जो मंशा थी वो बहुत सही थी। मतलब भारत के अंदर करप्शन को ख़त्म करना, जो ब्लैक मनी है उसको ख़त्म करना, टेरर फंडिंग जो हो रही है उसको ख़त्म करना, ये जो उद्देश्य थे वो बहुत सही थे। उनके बिहाफ पे चार जजेस ने तो कहा है कि ये ठीक था, Demonetisation जो हुआ भारत के अंदर वो ठीक था। वहीं एक जजेस ने ये कहा कि जो Demonetisation यानी जो नोटबंदी की गई वो गैर कानूनी की गई। अब गैर कानूनी क्यों की गई, इन्होंने कानूनी क्यों बताया, इन चीज़ों को हम अच्छे से कवर करेंगे। तो यहाँ पर इससे आपको पता चल गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने तो भैया अपने अप्रूवल दे दिया है कि ठीक थी। अब जितनी भी याचिकाएं थी ऑब्वियसली उन याचिकाओं को खारिज कर दिया गया। तो ये पांच जजेस थे, पांच जजेस में चार जजेस ने हाँ कर दी, सहमत हुए। Justice V Ramasubramanian, justice B R Gavai, justice Abdul Nazeer और जस्टिस ए एस बोपन्ना। जो ये चार जजेस थे इन्होंने कहा कि नोटबंदी से पहले सरकार और आरबीआई के बीच बातचीत हुई थी और छह महीने पहले ये बातचीत हुई थी। देखिए लेवल ऑफ सीक्रेसी देखिए, कितने महीने पहले, छह महीने पहले ये बात आरबीआई को पता थी कि नोटबंदी होने वाली है, और देखिए भनक तक नहीं लगने दी, बाहर की खबर आने तक नहीं दी। लेवल ऑफ सीक्रेसी देखिए किस किस लेवल पे जाके काम किया गया।
और इन्होंने कहा कि इससे ये माना जा सकता है कि नोटबंदी सरकार का मनमाना फैसला नहीं था और जो आर्थिक फैसले हैं ऑब्वियसली उनको पलटा नहीं जा सकता। वहीं एक जज जिनका नाम है जस्टिस बी वी नागरत्ना, इन्होंने कहा कि जो नोटबंदी है वो उसका जो तरीका है वो गैर कानूनी है। अब इन्होंने ये क्यों कहा? देखिए 8 नवंबर 2016 को केंद्र सरकार की तरफ से की गई जो नोटबंदी वो गैर कानूनी है। इससे संसद में एक कानून बनाकर लागू किया जाना चाहिए था। ध्यान रखना इन्होंने क्या कहा, संसद में कानून बनाकर लागू किया जाना चाहिए था। क्या कानून नहीं बनाया गया? किस आधार पर नोटबंदी की गई? तो उन्होंने कहा कि केवल गजट नोटिफिकेशन के जरिए नहीं, इसको हम डिस्कस करने वाले हैं कि इसका मतलब क्या है। खैर इन्होंने कहा कि देखिए रिकॉर्ड्स के मुताबिक 98% जो नोट थे 500 और 1000 वाले, वो उनका तो एक्सचेंज हो गया। तो आपका जो मकसद था कि भाई ऑब्वियसली ब्लैक मनी को काउंटर करना, ब्लैक मनी को काउंटर करना, जो भी आपके उद्देश्य थे, तो सारे रुपए जब वापस ही आ गए तो आपका जो उद्देश्य था वो सफल ही नहीं हो पाया। इस आधार पर तो इन्होंने कहा। लेकिन इन्होंने कहा कि देखिए ये जो फैसला है अब इसको पलटा तो नहीं जा सकता ना। देखिए 500 और 1000 रुपए के सभी नोटों को बैन करना गैर कानूनी है, लेकिन ये फैसला तो लिया जा चुका है और इससे इस पर कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता। इन्होंने भी कहा कि देखिए नोटबंदी का जो मकसद है वो सही था, इसमें कोई शक नहीं। इससे सरकार जो है वो ब्लैक मनी, टेरर फंडिंग होगी, इन पर रोक लगाना चाहती थी, लेकिन लीगल ग्राउंड पर अगर हम देखें तो ये जो कदम था वो गैर कानूनी था। देखिए आरबीआई 1934 एक्ट, आरबीआई का जो एक्ट है 1934, उसमें एक 26 क्लोज 2, इसके तहत जो है सरकार जो है इन्होंने नोटबंदी की है। अब यह कहा गया कि इसके तहत तो जो ये है सेक्शन 26 क्लोज 2, इसके तहत तो सरकार जो है वो एक सीरीज को बंद कर सकती है। एक सीरीज जो है नोट की, मान लीजिए 2000 का आज आप देख रहे हैं नोट आया हुआ है, उसके ऊपर आप नंबर दिखे होंगे आपको, नंबर लिखे हुए मिलते होंगे आपको। अब वो नंबर जो थे सर, मान लीजिए आरबीआई ने वो नोट छपवाने के लिए दिए और वो नंबर गलत हो गए कुछ कारण से, या आरबीआई को शक हुआ कि भाई इस सीरीज से लेकर इस सीरीज तक, मान लीजिए टू एफ से लेकर टू एच जे जो भी था, यहाँ तक की जो सीरीज है ये बंद कर दीजिए। तो ये जो है वो इसके तहत सरकार जो फैसला ले सकती है और इसको तह, इसके तहत जो वो बंद कर सकती है। तो इन्होंने कहा कि आपने इस 26 सेक्शन 26 का क्लोज दो यूज कर लिया और इसके तहत जो आपने काम किया वो गैर कानूनी है। खैर भाई हम जानेंगे किसके तहत इन्होंने ये काम किया। अब जो अट्ठावन याचिकाएं थी उनको खारिज कर दिया गया। इसके चलते भाई साहब जो गवर्नमेंट है, जो सत्ता के अंदर गवर्नमेंट है BJP, उन्होंने आड़े हाथों ले लिया Congress को, क्योंकि Congress ने स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा कहा था कि मनमाने ढंग से लिया गया फैसला है, गवर्नमेंट अपने मनमाने ढंग से काम कर रही है। तो ये तो आपके लिए चटपटी न्यूज़ हो गई। हम आते हैं अपनी असली न्यूज़ के ऊपर। देखिए जो मेजोरिटी जो वर्डिक्ट है उनका क्या कहना है एक बार जान लेते हैं। तो मेजोरिटी जो है उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार की जो 8 नवंबर 2016 की जो अधिसूचना जो है वो वैध है और अनुपातिकता यानी Proportionality के टेस्ट पर ये खरी उतरती है। अब ये अनुपातिकता की कसौटी क्या होती है इसको भी हम अलग से डिस्कस करेंगे।
भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की धारा 26 सेक्शन 26 का क्लोज 2 के तहत जारी 8 नवंबर की अधिसूचना से 6 महीने पहले आरबीआई और केंद्र ने एक दूसरे के साथ इस संबंध में परामर्श कंसिडरेशन किया था। तो यानी यानी कि यह बात हुई कि जो आरबीआई अधिनियम की धारा 26 का क्लोज 2 के तहत वैधानिक प्रक्रिया का उल्लंघन केवल इसलिए नहीं किया गया क्योंकि केंद्र ने केंद्रीय बोर्ड को विमुद्री यानी Demonetisation की सिफारिश करने पर विचार करने हेतु सलाह देने की पहल की थी। तो भैया बंद कैसे की, किस आधार पर किया गया है? बंद किया गया है आरबीआई अधिनियम की धारा 26 के तहत, क्योंकि जो चार जजेस थे उन्होंने कहा कि एक सीरीज को अगर बंद कर सकती है सरकार तो नोट चाहे तो वो भी वो बंद कर सकती है। तो यहाँ पर 500 और 1000 के जो नोट बंद किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, वो आरबीआई के अधिनियम धारा 26 का क्लोज 2 के तहत ये काम किया गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अब आगे उन्होंने जो चार जजेस थे उन्होंने कहा कि जल्दबाजी में जो लिए गए जो फैसले पर न्यायालय ने अपनी जो राय रखी वो ये थी कि जो इस कदम, इस तरीके के जो कदम होते हैं अनडिस्प्यूटली वो बहुत सीक्रेस सीक्रेस तरीके से सीक्रेसी तरीके से और बहुत तेजी से लिए जाते हैं। मान लीजिए अगर ये खबर लीक हो जाती तो आप सोचिए उस वक्त डेफिनेटली जो परिणाम थे वो बहुत हमारे टाइम हमने जो देखा था 8 नवंबर 2016 को, उसके बाद जैसे वो न्यूज़ आई थी कि रात को ये न्यूज़ डाली गई, बताई गई थी कि आज से 500 और 1000 रुपए के जो नोट हैं वो लीगल टेंडर के अंदर काम नहीं करेंगे। तो जैसे हड़कंप मची थी, लोगों की जो लाइन लगी थी लंबी लंबी, तो ऑब्वियसली वो बहुत भयानक दृश्य था। अब अगर सोचिए ये न्यूज़ पहले बाहर आ जाती तो आप कल्पना नहीं कर सकते कितना खतरनाक उस वक्त सिचुएशन हो सकती थी। जाली मुद्रा, काले धन और आतंक के वित्त पोषण को खत्म करने के जो उचित उद्देश्य के लिए Demonetisation किया गया था, इस चीज को आपको ध्यान रखना। अब जो माइनॉरिटी रूलिंग है उनका क्या कहना है, देखिए सरकार आरबीआई अधिनियम की धारा 26 का क्लोज 2 के तहत एक अधिसूचना तभी जारी कर सकती है जब आरबीआई ने सिफारिश के माध्यम से नोटबंदी का प्रस्ताव दिया हो। यहां पर क्या था, सरकार ने दिया था कि भैया आप नोटबंदी कर दीजिए, किसके आधार पर, आरबीआई के अधिनियम की धारा 26 का क्लोज 2 के तहत। अब जो एक जो मैडम हैं जिन्होंने बेवी रत्ना जी, उनके द्वारा ये कहना था कि देखिए आपने जो किया है वो गैरकानूनी इसलिए है क्योंकि अगर आरबीआई आपको परामर्श देती कि भैया आपको नोटबंदी करनी है तब आपको वो मानना था, इसलिए आरबीआई का अधिनियम की धारा 26 का क्लोज 2 के तहत जारी सरकार की अधिसूचना गैर कानूनी थी। जिन मामलों में सरकार नोटबंदी की पहल करती है उसमें आरबीआई की राय लेना बहुत जरूरी है और आरबीआई के जो बोर्ड है उसकी राय जो है वो स्वतंत्र और स्पष्ट होनी चाहिए।
यदि बोर्ड बोर्ड की जो राय है वो नकारात्मक थी, वही उन्होंने नेगेटिव थी कि हम नहीं करना चाहते, तो केंद्र क्या करती, केंद्र केवल एक अध्यादेश की घोषणा करके या फिर एक संसदीय कानून बनाकर तभी Demonetisation की राह पर आगे बढ़ सकती थी। आपने तो Demonetisation कर दिया, आपने संसद को भी नहीं बताया, उसकी अनुपस्थिति में सब चीज़ें की गई, तो लोकतंत्र की आपने कहीं ना कहीं अवहेलना की है। तो ये जो था एक जो माइनॉरिटी जो जज या फिर कहीं की जो माइनॉरिटी रूलिंग थी, उनकी ये बातें बोली गई थी। उद्देश्य ये जो आपके सामने एक मैंने एक टर्म यूज़ की थी, टेस्ट ऑफ Proportionality. देखिए टेस्ट ऑफ Proportionality जो है वो आजकल या फिर कहीं आमतौर पर पूरे दुनिया के अंदर ये यूज़ की जाती है। जो संवैधानिक जो कॉन्स्टिट्यूशनल वो कहीं की बेंच बैठते हैं, वहाँ पर उन तरीके के फैसलों को आ, मतलब कि कौन सा फैसला सही है, कौन से फैसले आते हैं। देखिए दो फैसले ऐसे होते हैं जो वैध अधिकार टकराते हैं आपस में, मतलब कि लेजिटिमेट राइट्स हैं उनका आपस में क्लैश हो रहा है, तो वहाँ पर Proportionality, टेस्ट ऑफ Proportionality को लाया जाता है। इसमें क्या होता है कि एक फैसले को मतलब कि यहाँ पर बैलेंस करने की कोशिश की जाती है, संतुलन बनाने की कोशिश की जाती है। ऑब्वियसली इसमें एक फैसला तो है इस प्रकार लिया ही जाएगा कि वो दूसरे पर हावी हो, दूसरे के ऊपर उसको प्रभावित घोषित किया जाएगा। तो लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वांछित परिणाम पाने के लिए, भाई डिजायर रिजल्ट है, आपको यही पाना है, तो आप अपनी जो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर है उसका बहुत ज़्यादा यूज़ कर देंगे, उसका भी यूज़ नहीं करना था। मतलब ये है कि एक ए राइट है, एक बी राइट है, दोनों ही वैध हैं। अब दोनों ही एक दूसरे से टकरा रहे हैं, इनमें बैलेंस देखना है कि कौन सा सही है, तो यहाँ पर जो है टेस्ट ऑफ Proportionality आती है। तो उम्मीद करता हूँ सिंपल सी बात मैं आप लोगों को समझाने की मैंने कोशिश की है। अब नोटबंदी ये देख लेते हैं ये क्या है। देखिए 8 नवंबर 2016 को सरकार ने, आपको पता है, 500 और 1000 रुपए के नोट जो वो लीगल टेंडर से बाहर कर दिए थे, यानी कि अब इनकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। और यहाँ पर बावन दिन का टाइम दिया गया था कि आप बदल लीजिए, आपको पास बावन दिन का टाइम है, तो आपके मतलब कि जितने भी नोट हैं आपके पास उन सब चीज़ों को आप बदल लीजिए। खैर जो इसका उद्देश्य था, ऑब्जेक्टिव था, उसको जान लेते हैं। ऑब्वियसली इसका उद्देश्य यह था कि जो काला धन है उसको रोक लगा, उसको पकड़ सके, जो टेरर फंडिंग है उसको रोक सके, इन सब चीज़ों को, जो अवैध लेन देन, अवैध लेन देन लेन देन होती है उसको रोक सके, तो इन सब चीज़ों को रोकने की कोशिश की गई थी। अब यहाँ पर इनकरेज यानी कि डिजिटलाइजेशन को इनकरेज करना था, फॉर्मलाइज दी इकोनॉमी, मतलब कि देखिए अर्थव्यवस्था को औपचारिक, मतलब कि यहाँ पर ऐसी कंपनियों को भारत सरकार के नियामक व्यवस्था के अंतर्गत लाना था ताकि सरकार का जो है वो राजस्व बढ़ सके, मतलब कि उसका टैक्स जो है वो बढ़ सके। देखिए जितनी कंपनियाँ सामने आएंगी, मतलब कि वो अपना रजिस्ट्रेशन करवाएंगी या फिर सारा काम अपना अब ऑनलाइन करेंगी, तो सारी देख रेख उनकी रहेगी, ट्रांसपेरेंसी उनके अंदर बहुत आ जाती है। ऑब्वियसली सरकार का राजस्व उसके अंदर बढ़ना ही था। ये सारे उद्देश्य जो थे वो इसके अंदर रखे गए थे।
एक ऑपरेशन क्लीन मनी भी चलाया गया था, जे एक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा ई वेरिफिकेशन यानी कि 9 दिसंबर से 30 दिसंबर, 9 नवंबर से 30 दिसंबर 2016 की अवधि के दौरान किए गए बड़े नकद में ई सत्यापन के लिए लॉन्च किया गया था। ये जो कार्यक्रम इक्कीस इकतीस जनवरी 2017 को शुरू किया गया और मई 2017 में इसने दूसरे चरण में प्रवेश किया था। इसका क्या उद्देश्य था? इसका उद्देश्य था कि भाई ऑब्वियसली अब जो टैक्स पेयर्स हैं <laughs> वो अब अपनी मनी बदलवाने जाएंगे, मतलब कि अब देखेंगे कि इन्होंने जितना हमें बता रखा है उतना ही सही है, ये कितना नोट बदलवा रहे हैं, इन सब चीज़ के ऊपर अगर मेल नहीं खाता है खाता तो वो उनको पकड़ सकते थे, कार्रवाई करने की बात आती। इसके अलावा नोटबंदी के प्रभाव क्या पड़े उसको जान लेते हैं। देखिए 4 नवंबर की अगर बात करें 2016 को तो जनता के पास 17.97 लाख करोड़ रुपए थे। नोटबंदी हुई, नोटबंदी के बाद जनवरी 2017 में ये घटकर 7.8 लाख करोड़ रुपए हो गई। इसके परिणाम, इसके कारण मांग गिर गई, जो बिजनेस है उसके सामने संकट आ गया, जो जीडीपी है वो मतलब कि बहुत डाउन आ गई, नियरली वन पॉइंट, वन पॉइंट फाइव परसेंट की जो दर थी वहाँ पर हमें सामने हमारे दिखने लगी। अब इसके कारण क्या हुआ, बहुत जो छोटे-छोटे व्यवसाय थे, बिजनेस थे, दुकानें थी, वो बंद हो गई। जो एक लिक्विडिटी थी, मतलब कि शॉर्टेज ऑफ लिक्विडिटी हमारे सामने निकल कर आई। शॉर्टेज ऑफ लिक्विडिटी यानी कि इसका मतलब क्या है कि आपको पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो कंपनी है उनको अपनी नेसेसरी डिमांड यानी कुछ चीज़ बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और उसको भी पूरा नहीं कर पा रही है, तो इसको कहते हैं हम नकदी की कमी हो जाना, वो हो गई थी भारत देश के अंदर। ऑब्वियसली इसके अलावा कोई आपने परिवार भी ऐसे देखे होंगे, मैंने भी ऐसे देखे थे जिनको भाई शादी थी, शादी के टाइम में उनको बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ा कि पैसे नहीं हैं। अब क्योंकि आपको पता है 4000 रुपये बदलवा सकते थे, तो 4000 रुपये या 2000 रुपये ऐसे लोग बदल रहे थे, बदलवा रहे थे, लाइन में खड़ा होना पड़ रहा था, तो ऑब्वियसली वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट हुई भी थी। अब क्या पहली बार हुआ है क्या ये? नहीं। जब देश आज़ाद होने की कगार पे था, यानी 1946 में हम कहेंगे कि एक बार नोटबंदी हुई थी, देश में पहली नोटबंदी हम जिसको कहेंगे अंग्रेजी हुकूमत के द्वारा। 12 जनवरी 1946 को भारत के वॉयसरॉय और governor general sir Archibald Wavell ने जो उच्च मूल्य वाले बैंक नोटों को बंद करने के अध्यादेश प्रस्तावित किया था। इसके साथ 26 जनवरी रात 12 बजे के बाद 500, 1000 और 10,000 रुपए के जो इतने भी हाई वैल्यू जो नोट थे उनको अमान्य घोषित कर दिया गया था। ये पहली नोटबंदी थी। फिर 1978 में दूसरी नोटबंदी होती है। 16 जनवरी 1978 को जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार ने काले धन को खत्म करने के लिए 1000, 5000 और 10,000 के सभी नोटों को बंद कर दिया था। अपने इस कदम के तहत सरकार ने घोषणा की थी कि उस वक्त के बैंकिंग घंटों के बाद 1000, 5000 और 10,000 के नोटों के लीगल टेंडर नहीं माना जाएगा। देखिए उस वक्त यहाँ पर 3 दिन का समय दिया गया था, लगभग 3 दिन का समय दिया गया था। और आप, आप देखें तो 2016 में जो नोटबंदी हुई थी उसमें 52 दिन का समय दिया गया था, आप अपनी करेंसी को बदल सकते हैं। तो ये इस वक्त भी टाइम भी बहुत ज़्यादा दिया गया था इस चीज़ को देखा जाए तो।
अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, सरकार ने जो ये फैसला लिया, जिस कदम, जिस तरीके का ये फैसला लिया था, ऑब्वियसली वो बहुत ज़्यादा एक बोल्ड डिसीजन था, उसको लेने के लिए बहुत ज़्यादा साहस भी चाहिए था। और इस, इस कदम ने विश्व स्तर, विश्व स्तर पर भारत को अधिक महत्व प्रदान किया, क्योंकि इसमें एक ऐसे मुद्दे से निपटने का साहस दिखाया जिसे इस पीढ़ी के विकास की सफलता की राह में सबसे बड़ी समस्या माना जा सकता था। मतलब कि करप्शन हो गया, ब्लैक मनी हो गई, टेरर फंडिंग हो गई, इन सब चीज़ों को निपटने के लिए सरकार में जो क्षमता है वो Demonetisation कर सकते हैं, उनके अंदर इतना बड़ा फैसला लेने की हिम्मत है, इन सब चीज़ें इस फैसले से हमें पता चलती हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और खैर पीडीएफ जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर भी कर सकते हैं चैनल भी एज वेल एज इस वीडियो को भी। Thank you for watching this video.